Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Shan Vlogs. दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं भाई अच्छे होंगे। देखिए गाइस, आप लोगों के लिए न्यू recruitment आ गई है जो कि NFL national fertilizers limited की तरफ से वैकेंसी रिलीज़ हो चुकी है। भाई बहुत ही अच्छी परमानेंट वैकेंसी है, आप लोग देख सकते हैं। नौ अक्टूबर से आप लोगों को नोटिफिकेशन आया था, ठीक है, शाम को छः बज के चौबीस मिनट पर नेशनल फर्टिलाइज़र लिमिटेड, और ये एक भारत सरकार की एक नवरत्न कंपनी है, ठीक है। तो चलते हैं इसका सारा कुछ देखते हैं, ठीक है, सिलेक्शन प्रोसेस वगैरह। देखिए एप्लीकेशन बिगिन नौ अक्टूबर को एप्लीकेशन फॉर्म आया है, ठीक है। लास्ट डेट आप लोगों की है आठ नवंबर, ठीक है, आठ नवंबर 2024 है। और आपका पेमेंट भी आप लोग आठ नवंबर को, एग्ज़ाम डेट अभी लोग इन लोगों की नहीं आई है, ठीक है, एग्ज़ाम डेट आ जाएगी। जनरल ओ ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी के लिए दो सौ रुपये फ़ीस है, आप लोग भर सकते हैं ज़रूर। अगर आप लोग चैनल पर नहीं हैं तो जल्दी से यार सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर देना। देखो आप लोगों की जो एज लिमिट रहने वाली है मिनिमम अठारह साल और मैक्सिमम तीस वर्ष, उसके अलावा भी एज रिलैक्सेशन आप लोगों को मिल जाएगा as per N F L requirement rules, ठीक है। फुल्ली नोटिफिकेशन हम लोग रीड करेंगे, उसके बाद में क्वालिफिकेशन क्या है पोस्ट वाइज ये देख लेते हैं। जैसे junior engineer assistant grade second production के लिए बैचलर डिग्री होनी चाहिए साइंस स्ट्रीम से, ठीक है, B S C P C M with minimum पचास परसेंट मार्क्स, या फिर आपके पास तीन ईयर का diploma होनी चाहिए chemical engineering with fifty percent marks. S C F T के लिए फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। Junior engineer assistant grade second के लिए मैकेनिकल, मैकेनिकल से आप लोगों का diploma होना चाहिए विद फिफ्टी परसेंट मार्क्स, ठीक है। Junior engineering assistant grade second instrumentation के लिए diploma in instrumentation या इलेक्ट्रॉनिक्स या इंस्ट्रूमेंटेशन कंट्रोल, ठीक है। तो भाई ये चीज़ होनी चाहिए आप लोगों के पास। उसके बाद में इलेक्ट्रिकल वालों के पास भी सेम diploma मांगा है, ठीक है भाई, लेकिन डिग्री नहीं मांगी इसमें, टेलीकॉम इंजीनियरिंग विद, है ना। तो engineer, junior engineer chemical lab, bachelor degree in science, BSc with chemistry as on subject with minimum पचास परसेंट। देखो केमिस्ट्री वाले भी बहुत सारे कैंडिडेट हैं हमारे पास, कल भी मुझे बताया था एक आ, मतलब कि केमिस्ट्री की वैकेंसी नहीं आती है, तो भाई ये दस वैकेंसी हैं आप लोगों के लिए यही हैं, ठीक है। उसके बाद में स्टोर असिस्टेंट की क्वालिफिकेशन की बात करें तो bachelor degree in science, commerce या आर्ट्स विद मिनिमम फिफ्टी परसेंट। मतलब भाई साहब स्टोर असिस्टेंट में तो बीए वाले भी, बीए वाले भी लेंगे, क्योंकि साइंस कॉमर्स आर्ट्स मतलब भाई नॉन टेक वाले उन्नीस सीट के लिए आप लोग फॉर्म भर सकते हैं स्टोर असिस्टेंट के लिए, ठीक है। इसके सिलेबस की भी बात करेंगे, और जो लोग तैयारी करना चाहते हैं एनपीसीआईएल या अलग डीएई की या किसी के भी, भाई साहब आ जाइए आराम से। एनपीसीआईएल की तो मैं कंटिन्यू करा रहा हूँ। Loco attendant grade second diploma in mechanical engineering से होना चाहिए, ठीक है। और draughtsman diploma in mechanical engineering with minimum पचास परसेंट। भाई आईटीआई वालों के लिए भी इसमें पोस्ट आई है, बहुत अच्छी वैकेंसी है। एनएफएल भाई जैसे एनपीसीआईएल है सेम ऐसे ही है, ठीक है।
और नर्स के लिए भी देखो twelfth with science and diploma in GNM with minimum पचास परसेंट या बीएससी नर्सिंग से होनी चाहिए। दस पोस्ट है इसकी। फार्मासिस्ट की भी पोस्ट आई हैं। भाई बहुत ही, बहुत दिनों बाद जिन वैकेंसी का हम लोग इंतज़ार कर रहे थे वो वैकेंसी आ चुकी हैं। आप लोग फॉर्म अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। और गाइज आप लोग जो कहते हैं ना लास्ट डेट कब है, तो लास्ट डेट का कभी इंतज़ार मत करना भाई, ठीक ठीक है। लैब टेक्नीशियन की भी वैकेंसी है, आप लोग अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। एक्सरे टेक्नीशियन की है, accounts assistant, bachelor degree in commerce BCom with पचास परसेंट मार्क्स। और अटेंडेंट ग्रेड फर्स्ट फिटर की भाई सबसे ज़्यादा फिटर की वैकेंसी है, चालीस वैकेंसी जो कि आपके आईटीआई लेवल पर है, टेंथ विद फिटर आईटीआई। और भाई साहब जिन लोगों ने अप्रेंटिस किया ना, वो एक साल का आप लोग वहाँ एक्सपीरियंस दिखा सकते हैं, क्योंकि अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट को अब इन्होंने गवर्नमेंट ने, डीजीईटी ने एक्सपीरियंस के तौर पर मान लिया है कि अब हम अप्रेंटिस को एक्सपीरियंस काउंट करेंगे, ठीक है। तो जल्दी से यार वीडियो को लाइक कर दो, मुझे इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम पर आपको हर एक अपडेट मिल जाएगी। अटेंडेंट ग्रेड वन वेल्डर, देखिए वेल्डर वालों के लिए tenth plus ITI in welder से, और ऑटो इलेक्ट्रीशियन के लिए दो पोस्ट है ऑटो इलेक्ट्रीशियन, इसमें ऑटो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड वाले ही चाहिए। अटेंडेंट ग्रेड वन के लिए डीजल मैकेनिक के लिए भी दो पोस्ट है आप लोगों की, tenth with ITI diesel mechanic. Turner के लिए भी तीन पोस्ट हैं, ठीक है। मशीनिस्ट के लिए भी दो पोस्ट हैं। बाकी बोरिंग मशीन, ठीक है, बोरिंग मशीन के लिए एक पोस्ट है अटेंडेंट। इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए चार पोस्ट हैं। बाकी इलेक्ट्रिकल, भाई इलेक्ट्रिकल इसमें इलेक्ट्रीशियन से आपकी आईटीआई होनी चाहिए विद तैंतीस पोस्ट हैं भाई। इतनी पोस्ट तो एनपीसीआईएल में भी नहीं निकलती। हाँ, रावत भाटा साइड वाले ने बहुत ज़्यादा वैकेंसी निकाल दी है इस बार, तो आप लोगों के लिए ये सुनहरा मौका है। मतलब सिलेबस लगभग सेम होता है सभी लोगों का, है ना। और ट्रेड तो आप लोगों को पढ़नी ही पड़ेगी भाई। लोग को attendant grade second tenth mechanical diesel with ITI, ठीक है, आईटीआई इन मैकेनिकल डीजल। और OT technician twelfth PCB with one year diploma in operation theatre, ठीक है। तो हम भाई ऑफिशियल नोटिस की बात करते हैं, अप्लाई ऑनलाइन यहाँ से करना है। आप लोग अगर फॉर्म अप्लाई की बात करते हैं तो मैं फॉर्म भी अप्लाई करके आप लोगों को बता दूंगा। ये हो गया देखिए नोटिफिकेशन डाउनलोड, मैं आप लोगों को देखिए NFL national fertiliser sorry national fertilizers limited in a Navratna company है, ठीक है, पीएसयू है ये भी, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो नोएडा में है, ठीक है। ये अलग अलग यूनिट्स में आप लोगों की जो है ज्वाइनिंग कराएगा, अलग अलग यूनिट्स में। और देखिए भाई सैलरी स्केल देख लीजिए, पहले ये तो आपकी डिप्लोमा वालों की सैलरी स्केल तेईस हज़ार बेसिक है, बाकी भाई पेमेंट बहुत अच्छा मिलता है, पचास के अप्रॉक्सीमेटली पचास साठ आता है भाई नॉर्मल। देखो स्टोर असिस्टेंट जिसका पोस्ट कोड है डब्लू थ्री, ठीक है, स्टोर तेईस हज़ार, मतलब लगभग सैलरी सबकी सेम है। उसके बाद में आईटीआई वालों की भी इक्कीस हज़ार पाँच सौ उसका बेसिक पे है, लेकिन आप लोगों को वही चालीस पैंतालीस पचास के समथिंग ही मिलता है भाई। और इलेक्ट्रीशियन वगैरह में तो ओटी भी होते हैं, ठीक है। इन्होंने पंद्रह पोस्ट यहाँ पर दिखाई हैं, लेकिन वहाँ पर तैंतीस दिखा रहा था। ये इसका क्या मैटर है? अरे हाँ भाई, इसमें ना अलग अलग यूनिट्स के लिए निकली हैं वैकेंसी। देखो भटिंडा यूनिट, और यहाँ पर देखो यहाँ कौन सी यूनिट के लिए निकाली है इन्होंने, नांगल यूनिट, ठीक है भाई, अलग अलग यूनिट हैं। तो फॉर्म अप्लाई भी करके देखेंगे हम लोग, अगर आप लोग चाहते हैं तो मैं फॉर्म भी अप्लाई करके बता दूंगा, ठीक है गाइस। तो पहले दे, देखो पानीपत यूनिट, पानीपत हरियाणा में है, ठीक है। तो हम लोग अलग अलग पोस्ट के लिए चलते हैं, पहले सिलेक्शन प्रोसेस देखते हैं। ये तो वैकेंसी यूनिट वाइज है। अकाउंट असिस्टेंट, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, चलते हैं। हाँ भाई, ये क्वालिफिकेशंस तो मैंने आप लोगों को बताई थी, बाकी आप लोग नोटिफिकेशन डाउनलोड करके क्वालिफिकेशन देख सकते हैं आप अपने, ठीक है। स्टोर असिस्टेंट, स्टोर असिस्टेंट में आपकी ग्रेजुएशन चाहिए, किसी भी स, मतलब किसी भी स्ट्रीम से होनी चाहिए, आपकी साइंस से हो, कॉमर्स से हो, आर्ट्स से हो, वो लोग। और जो लोग साइंस से हैं, जैसे बीएससी केमिस्ट्री या फिजिक्स से हैं, वो लोग अलग से फॉर्म अप्लाई भी कर सकते हैं। और आई थिंक दो पोस्ट के लिए भी अकॉर्डिंग टू माई नॉलेज कर सकते हो आप लोग फॉर्म अप्लाई, है ना। तो चलते हैं इसके सिलेबस की बात करते हैं भाई, किधर है सिलेक्शन प्रोसेस इसका। हाँ भाई, दो सौ रुपये आप लोगों की फ़ीस रहने वाली है ई डब्ल्यू एस, जनरल और ओ बी सी वालों के लिए, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसेस इन लोगों ने दिया है या नहीं, एक मिनट गाइस देखते हैं। देखो ये आप लोगों को सर्टिफिकेट्स अपलोड करने हैं, two M B in P D F, ठीक है, सर्टिफिकेट इन प्रेस्क्राइब्ड फॉर्मेट, ये सारे डॉक्यूमेंट्स। गाइस मुझे लग रहा है कि हाँ, द फाइनल सिलेक्शन, देखो फाइनल सिलेक्शन इन्होंने बताया है these weighing group C की पोस्ट है, ठीक है, non executive worker level post, there will be no interview, कोई इंटरव्यू नहीं होगा। Selection of the candidates for appointment shall be made purely on the basis of marks obtained in O M R based, O M R based test होगा आप लोगों का, मतलब ऑफलाइन पेपर होगा, ठीक है, जो कि however N F L reserves are right a conduct skill test, skill test भी होगा फिर आप लोगों का, ठीक है गाइस। और यूनिट प्लांट, मतलब जहाँ जहाँ के लिए आप लोगों की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है, जिस जिस यूनिट में। देखो कैंडिडेट्स, सी ऑप्शन देखो, candidates would be required to score minimum पचास परसेंट मार्क्स और पिचहत्तर, ठीक है, मोर मोर आउट ऑफ डेढ़ सौ in O M R based test, डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे भाई, ठीक है। मतलब आप लोगों को पचास परसेंट लेकर ही आने हैं, तभी आप लोग उसके लिए क्वालिफाई होंगे। इसके सिलेबस वगैरह भाई, सिलेबस वगैरह कहाँ है? देखिए गाइस, इसने जो है सिलेबस नहीं दिया हुआ, लेकिन हम लोग जल्दी से सिलेबस लेकर आऊँगा मैं कि इन लोगों ने सिलेबस नहीं दिया हुआ है ना।
कि किसमें कितने क्वेश्चंस आने हैं। यार ये लोग पीएसयू ऐसा ही तो करते हैं, ये लोग सिलेबस नहीं देते तो बहुत गुस्सा आता है लोगों पे। जो ट्रेड वाले हैं वो तो ट्रेड वाला याद कर लीजिएगा, है ना। बाकी जिन लोगों जैसे नॉन टेक वाले हैं, नॉन टेक वालों के लिए सिलेबस ही नहीं है भाई। अब बताओ मैं भी क्या कर सकता हूँ। हाँ, लेकिन सिलेबस की वीडियो मैं बहुत जल्दी लेकर आऊँगा आप लोगों के लिए, ठीक है। और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और अप्लाई का लिंक मैं आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है। आप लोग वहाँ से जाकर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन यहाँ से करें, ठीक है। रजिस्ट्रेशन आपको नाम डालना है, फिर आपको date of birth, mobile number, email ID, उसके बाद में आप जनरेट ओटीपी कर सकते हैं। उसके बाद में फॉर्म अप्लाई करके मैं भी बता दूंगा अगर आप लोग चाहती हैं तो, ठीक है। लेकिन भाई अप्लाई करना ना भूलना। और बहुत सारे लोग भाई रेलवे एनटीपीसी के फॉर्म आ गए हैं, जाके जल्दी से फॉर्म भर दीजिए भाई साहब। पाँच साल के बाद वैकेंसी आई है, अगर आप लोग यहीं पर रह जाएंगे तो भाई इंतज़ार करते रह जाओगे, ठीक है। तो मेरा काम तो बताना, आपका काम है फॉलो करना, आप अपनी मर्जी करें जो भी करना है आप लोगों को, ठीक है। Okay, thank you so much.